जय यीशु की। मैं हूं प्रियंका डामोर और आप देख रहे हैं Radio Veritas Asia की Hindi Service. कलीसियाई समाचार में आप सभी का स्वागत है। कलीसियाई समाचारों में प्रमुख है, हॉलीवुड स्टार स्टेलोन ने पॉप से मुलाकात की। सेमिनरी छात्र के जिंदा जलाए जाने पर प्रार्थना हेतु धर्माध्यक्ष की अपील। विश्वव्यापी मानवाधिकार समूह ने कहा, भारत में ईसाइयों के खिलाफ हिंसा बढ़ रही है। भारतीय Catholic Council of North Region Bishop Council ने प्रवासियों पर चर्चा की। पिछली सदी के प्रमुख घटनाओं को कवर करने वाले सौ वर्षीय पत्रकार का निधन। मध्य प्रदेश राज्य ने ईसाई अनाथालय को नया परमिट देने से इनकार कर दिया। पूर्व प्रोटेस्टेंट बिशप के खिलाफ ताज़ा मामला। अल्पसंख्यक नेताओं ने गौ रक्षकों की गिरफ्तारी की सराहना की। कैथलिकों से धार्मिक भावनाओं का सम्मान करने का आग्रह किया गया। अब जानते हैं समाचार विस्तार से। हॉलीवुड स्टार स्टेलोन ने पॉप से मुलाकात की। हॉलीवुड स्टार सिल्वेस्टर स्टेलोन की आठ सितंबर को वेटिकन में एक अप्रत्याशित मुलाकात हुई, जब उन्हें पता चला कि पॉप फ्रांसिस उनकी फिल्मों के एक समर्पित प्रशंसक है। अपने परिवार और भाई के साथ स्टेलोन को एक बैठक में पॉप से मिलवाया गया, जिसे वेटिकन न्यूज़ ने सोशल मीडिया पर कैद किया और साझा किया। वीडियो में मुस्कुराते हुए पॉप फ्रांसिस ने सतहत्तर वर्षीय अनुभवी अभिनेता के लिए अपनी लंबे समय से प्रशंसा व्यक्त की। आश्चर्यजनक रूप से आश्चर्यचकित स्टेलोन ने पोंटिफिक से मिलने के अवसर के लिए आभार व्यक्त किया। सेमिनरी छात्र के जिंदा जलाए जाने पर प्रार्थना हेतु धर्माध्यक्ष की अपील। नाइजीरिया के कफनचंद धर्मप्रांत स्थित संत रफाल पल्ली के खाना कमरे में अज्ञात हमलावरों ने आग लगा दी, जिससे एक सेमिनरी छात्र की मौत हो गई। कफनचंद धर्मप्रांत के धर्माध्यक्ष जूलियस याकूब कुंडी ने जानकारी दी कि पच्चीस वर्षीय सेमिनरी छात्र नामन डनलामी की मौत संत रफाल पल्ली में हमले के दौरान हुई। धर्माध्यक्ष ने बताया कि हमला गुरुवार सात सितंबर को संध्या करीब आठ बजे हुआ, जिसमें दो अन्य पुरोहित फादर एमानुएल ओकोलो और फादर मंडे नूह बचकर भागने में कामयाब रहे। धर्माध्यक्ष कुंडी ने कहा, हमलावर पल्ली पुरोहित का अपहरण करना चाहते थे, लेकिन चूंकि पल्ली आवास में घुसना आसान नहीं था, उन्होंने आग का सहारा लिया। विश्वव्यापी मानवाधिकार समूह ने कहा, भारत में ईसाइयों के खिलाफ हिंसा बढ़ रही है। भारत स्थित एक विश्वव्यापी मानवाधिकार समूह का कहना है कि इस साल दक्षिण एशियाई राष्ट्र में ईसाइयों का उत्पीड़न तेजी से बढ़ रहा है। नई दिल्ली स्थित यूनाइटेड क्रिश्चियन फोरम ने सात सितंबर को कहा कि इस साल अगस्त तक भारत के अट्ठाईस राज्यों में से तेईस में हिंसा की पाँच सौ पच्चीस घटना दर्ज की गई, जबकि पिछले पूरे साल में पाँच सौ पाँच घटना हुई थी। यू सी एफ ने जारी एक बयान में कहा कि जून में उन्नबे घटना के साथ सबसे अधिक संख्या देखी गई, जब भारत में नई दिल्ली में दो दिवसीय शिखर सम्मेलन में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन सहित जी ट्वेंटी नेता की मेजबानी की। यू सी एफ ने कहा, विश्व नेताओं के हमारे देश में आने पर भारतीयों को गर्व महसूस होता है। हालांकि भारतीयों को अपनी आस्था का पालन करने के लिए हिंसा की घटनाओं का सामना करना पड़ता है। यू सी एफ ने पाया कि जुलाई में अस्सी हिंसक घटना हुई है और मई में सबसे कम सैंतालीस घटना दर्ज की गई। भारतीय Catholic Council of North Region Bishop Council ने प्रवासियों पर चर्चा की। उत्तर क्षेत्र बिशप परिषद की कैथोलिक परिषद की दो दिवसीय बैठक नौ और दस सितंबर को उत्तर भारत के शिमला चंडीगढ़ धर्मप्रांत के पास्टोरल केंद्र में आयोजित की गई थी। इसमें इस वर्ष विश्व प्रवासी और शरणार्थी दिवस के विषय प्रवास करना या रहना है, यह चुनने के लिए स्वतंत्र पर विचार विमर्श किया गया। हर साल विश्व प्रवासी और शरणार्थी दिवस सितंबर के आखिरी रविवार को मनाया जाता है और इस साल यह चौबीस सितंबर को पड़ रहा है। पिछली सदी के प्रमुख घटनाओं को कवर करने वाले सौ वर्षीय पत्रकार का निधन। पिछली शताब्दी में ऐतिहासिक घटनाओं के व्यापक कवरेज के लिए जाने जाने वाले वॉल्टर अल्फ्रेड का तेरह सितंबर को मुंबई में निधन हो गया। उनका निधन मुंबई के उपनगर मीरा रोड स्थित उनके आवास पर हुआ। उनकी बेटी अनीता ने पुष्टि की। अनीता ने बताया, जहां उन्होंने दशकों तक काम किया था, उनका रात डेढ़ बजे मीरा रोड स्थित घर पर नींद की शांति में निधन हो गया। भारत की प्रमुख समाचार एजेंसी के संवाददाताओं के रूप में अल्फ्रेड का करियर उन्हें दुनिया भर में ले गया। उन्होंने भारत की आज़ादी और इंदिरा गांधी के आपातकाल को कवर किया था। भारत, पाकिस्तान और वियतनाम युद्धों की रिपोर्टिंग की थी। इसके अलावा जवाहरलाल नेहरू, पाकिस्तानी जनरल अयूब खान और पूर्व इंडोनेशियाई प्रधानमंत्री सुकर्णो जैसे नेताओं के साथ कंधे से कंधे मिलाकर काम किया था। मध्य प्रदेश राज्य ने ईसाई अनाथालय को नया परमिट देने से इनकार कर दिया। मध्य भारत के एक राज्य ने ईसाई अनाथालय पर एक ही लाइसेंस के तहत लड़के और लड़कियों के छात्रावास चलाने का आरोप लगाते हुए उसके परमिट को नवीनीकृत करने से इनकार कर दिया। मध्य प्रदेश में महिला एवं बाल विकास विभाग ने दमोह जिले में एक प्रोटेस्टेंट दंपति द्वारा संचालित आधारशिला संस्था द्वारा प्रबंधित अनाथालय के परमिट को नवीनीकृत करने से इनकार कर दिया। अनाथालय के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा, हम दो हज़ार पाँच से इस अनाथालय को चला रहे हैं और सभी कानूनी औपचारिकताओं का पालन किया है। अनाथालय के लगभग अठारह बच्चे अनाथालय के लगभग अठारह बच्चे को और सत्ताईस बच्चों को देश के विभिन्न हिस्सों से भारतीय जोड़ों द्वारा गोद लिया गया है। वर्तमान में अनाथालय में ग्यारह लड़की और पाँच लड़के गोद लेने के लिए तैयार हैं और उन्हें राज्य के अन्य अनाथालयों में ले जाया जाएगा।
पूर्व प्रोटेस्टेंट बिशप के खिलाफ ताजा मामला। मध्य प्रदेश में पुलिस ने एक प्रोटेस्टेंट बिशप के खिलाफ धोखाधड़ी और जालसाजी का एक नया मामला दर्ज किया है, जिसे पिछले साल भ्रष्टाचार और मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में गिरफ्तारी के बाद सेवा से बर्खास्त कर दिया गया था। आर्थिक अपराधों से निपटने वाली विशेष शाखा ने पूर्व बिशप और उनके सहयोगी प्रेम मसीह पर पट्टे पर दी गई सरकारी भूमि को सी एन आई को हस्तांतरित करते समय आपराधिक विश्वासघात, धोखाधड़ी, जाली दस्तावेज और आपराधिक साजिश का आरोप लगाया। जबलपुर शहर में मध्य में स्थित भूमि का बाजार मूल्य कथित तौर पर तीन करोड़ रुपए है। सी एन आई के पास भारत भर के ब्रिटिश काल के एंग्लिकन चर्च से विरासत में मिली व्यापक भूमि और संपत्तियां हैं। अल्पसंख्यक नेताओं ने गौ रक्षकों की गिरफ्तारी की सराहना की। भारतीय पुलिस ने गाय की रक्षा के नाम पर भारत के मुसलमानों के खिलाफ हिंसा फैलाने के आरोपी अट्ठाईस वर्षीय व्यक्ति को गिरफ्तार किया, जिसे धार्मिक अल्पसंख्यकों के नेताओं ने कहा कि यह न्याय के प्रति प्रशासनिक प्रतिबद्धता को दर्शाता है। मोहित यादव, जिसे मोनू मानेसर के नाम से भी जाना जाता है, को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक काल्पनिक नाम के तहत आपत्तिजनक और भड़काऊ टिप्पणियां अपलोड करने के आरोप में बारह सितंबर को उत्तरी राज्य हरियाणा से गिरफ्तार किया गया था। कैथलिकों से धार्मिक भावना का सम्मान करने का आग्रह किया गया। पश्चिम भारत के तटीय राज्य के राजनीतिक प्रमुखों द्वारा धर्म और धार्मिक शख्सियतों की आलोचना करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की घोषणा के बाद एक भारतीय कार्डिनल ने पुरोहितों को दूसरों के धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने के खिलाफ चेतावनी दी है। गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने आठ सितंबर को कहा, जो लोग दूसरों की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने वाले बयान देते हैं उनसे सरकार सख्ती से निपटेगी। सावंत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की हिंदू समर्थन भारतीय जनता पार्टी से है। वह एक वीडियो पर एक पत्रकार के सवाल का जवाब दे रहे थे, जिसमें कैथोलिक पुरोहित तमिलनाडु के तीर्थ स्थल वेलांकनी में धर्मोपदेश के दौरान हिंदू धर्म को कमजोर कर रहे हैं। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया, लेकिन उसकी पहचान अभी तक उजागर नहीं की गई है। कहा जाता है कि वह गोवा के आर्चडायसिस पुरोहित में से एक सहायक पल्ली पुरोहित हैं। इसी के साथ कलीसिया समाचार समाप्त हुए। अगली बार फिर मुलाकात होगी नई खबरों के साथ। नमस्कार।
Radio Veritas Asia आपके लिए लेकर आए हैं R V A mobile app. R V A mobile app पर हमारे विभिन्न प्रकार के कार्यक्रमों का लाभ लें, हमसे जुड़ें और एशियाई ईसाइयत की आवाज़ का हिस्सा बने। आज ही ऐप स्टोर एवं प्ले स्टोर से R V A mobile app download करें।